इत्यादी के लिए अकादमिक मैनेजमेंट सिस्टम लागू किया गया है साथी पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम वारा सैलरी वा अनुवित्य कारिये को सकलता प्रूवत निश्पादीद किया जा रहा है बिगत वर्स बारत सरकार के जन पोटल पर सरवादिक खरीदारी करने में विश्वध्याले को पुरे दिहार के विश्वध्यालों में सर्वोच स्थान प्राप्त किया है और पुरे दिहार के 10 सरवादिक करने वाले संस्थानों में 14 स्थान प्राप्त किया है जिसके लिए बिहार सरकार ग्यारा विश्विद्याने को सम्मानिर भी किया जा चुका है आप सभी से अनुरूद है किरपे अपना स्थान गहन कर ले आप सभी जनों से अनुरूद है कुछी छेंड में हमारा कारिक्रम का सुभारं होनी जा रहा है हमारे मानिनी क्रिशिषर पशू एवं मतस्य संसादन विवाग मंतरी स्री प्रेम कुमार जी के करकमलों के द्वारा उनके आजमन तक आप सभी शांती बनाए रखे और अपना स्थान ग्रांड कर ले इस कारिक्रम के द्वारान आप सभी से दिने दन है कि क्रिप्ला अपनी मोबाईल को साइलेंट मोड में रखे या बंद करके रखे धन्यवाद हमारा दिस्विद्याले चहुबुखी विकास की और अग्रसर हो चुका है इसके तीन अंग्रिभूत कॉलेज अभी है इसमें सबसे पुराना एवन देश का पाचमा पसुचिगित्सा महाविद्याले हमारा दिहार पसुचिगित्सा महाविद्याले है जो 1927 से इस दिहार में अपनी सेवाईं प्रदान कर रहा है इसके दूसरी अंग्रिभूत काई है डेरी कॉलेज संजर गांभी डेरी कॉलेज और अभी इसी वर्स से सत्र शुरू हुआ हमारा फिसरी कॉलेज किशन गंज में अस्थापित है इस तरह इस विश्विद्याले के ये तीन महा विद्याले महत्पून इकाई हैं जो विभून छेत्रों में पूरे प्रदेश में अपनी सेवाईं प्रदान कर रहे हैं अभी पिछले एक अगस्त को हमारी ही प्रांगन से हमारे मुख मंत्री द्वारा चलाया गया अभियान जल जीवन हरियाली कारिक्लम का शुभारम भी किया गया इसका सुभारम हमारे खेल मैदान विश्विद्याले के प्रांगन में वन विभाट और बिहार पश्यू विज्ञान विश्विद्याले के सहभागीता से आयोजित काई करमशे किया गया विगत एक अगस्त को जो हमारे मुख अति थी मानिय मुख मंतरी स्री मितीस कुमार जी के करकमलो द्वारा किया गया और इसके अंतरगत पूरे विश्विद्याले के प्रांगन में करीब एक हजार पौधों को लगाने का लक्ष रखा गया है और यहां से सुरुआत करके भी पूरे दिहार में करीब 15 अगस्त तक विभिन्य प्रांगनों में हर्याली का कारिक्रम आयोजिन किया गया और उसके अंतरगत जगा जगा पौधा रोपन किया गया अब कुछी समय में हमारे मख्यातीती हमारे बीच होंगे और इस कारिक्रम का सुभारंद करेंगे मंत्री महोदेजी ने हमारे जगा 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 तीवी सिसी का ब्रह्मन कर लिया है और मंच की और आसीन होने के लिए वो अगरसर हो चुकी है और कुछी छण में हमारे बीच होंगे हमारे मंच पर आसीन होंगे बीच सुटाल सेस्टार सेस्टाल अगा जगा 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 जगा^^ च ultración बीच सÅन्न में होनेMat जगा हमारा विस्विद्याले प्रगती के पत्पर अग्रशर है चाहे वो सिक्षा हो सोध हो या प्रशार हो हर तरफ से अपनी सेवाई दे रहा है अग्रशर एक वर्सों में बहुत सारे देश के डिदिन उच संस्थानों के साथ इसने एमो यू किया है ने मुरंडम और अनरस्टेंडिंग जिसके तहत यहां के सिक्षक और शात्र का वहां से आदान प्रदान हो सकेगा और इस तरह शिक्षा सोथ और प्रशार के सित्र में हम अपनी जो भी ज्यान है उसका आदान प्रदान करेंगे और इसमें बहुतरी करके अपने बिहार के विकाश का लक्ष आगे बढ़ाएंगे इस तरह यह दो वर्सों में ही बिहार पसुवी ज्यान विस्वी द्याले करमसा उन्नती के प्रत पर अग्रशर है और पसुपानन के छेत्र में हमारे बिहार का अस्थान भी अग्रगणी बेस में बनाना चाहता है और हमें पूल निश्य है कि कुछी वर्सों में हम अपने लक्ष को जरूर हासिल करेंगे एडवांस इस चड़ी के लिए विश्वी द्याले नवीन उपकरणों का इस्तमाल कर रहा है जिसके साथ ही यहां के छात्र छात्राओं को बहतर पठन-पाठन सामगरी और तकनीक के उप्यों का लाब मिल रहा है अभी हाली में विश्वी द जाले के अनोतोमी विभाग में एसिया का पहला वर्चुल डैसेक्शन टेबल लगाया है यह डैसेक्शन टेबल पसू के विच्छदन में और पसू के सरीर रच्छना के पढ़ाई में उप्योगी होता है यह एसिया का पहला वर्चुल डैसेक्शन टेबल है जो बिहार पस विजु चिकित्सा महाविद्याले में एनुटॉमी विवाग में इंस्टॉल किया गया है लाइब्रेरी भी हमारे कैम्पस में नया बन के लगभग कैयार हो चुका है जो कि इस विद्याले का रास्ट ये लेवल का लाइब्रेरी होगा और इसमें हर तरह की सुविधाएं उपलब्द होंगी यहाँ पर इलर्मिंग की शिनवा है और नेक्ट से सारे कनिक्टिविटी दिये गया है ताकि छात्र छात्राएं यहाँ पठन पाठन में ज्यादा से ज्यादा उस लाइब्रेरी का उप्योग कर सके और उससे लाभाईवित हो सके मंत्री महदे का आगमन हो चुका है साथी हमारे आज के स्थापना दिवस हमारों के विशिष्ट अतित्यों का आगमन हो चुका है हमारे आज के मुक अतिति कृष्णी संह पसु एवं मतस्य संसाधी मिवाग मंत्री स्री प्रेम कुमार जी का आगमन हो चुका है कुछी समय में हमारे मंज पर वो उपस्तित होंगी और इस कारिक्रम का सुभारंग करेंगे हमारा यह विश्विद्याले दो वर्सों में काफी उल्लती किया है यहां के छात्र छात्राएं देश और विदेश में भी अपनी सिख्षा यहां से प्राप्त कर सेवा देकर पर्चम लहरा रहे हैं यहां से शिख्षित्व के छात्र उच्ची सिख्षा के लिए अच्छे अच्छे देश के शंस्थानों में दाखिला ले रहे हैं और विदिन पदों पर सेवाएं प्रदान कर इस विद्याले का नाम रोशिन कर रहे हैं यहां के छात्री छात्राएं विदेशों में भी अपनी सेवाएं दे रहे हैं मैं आप सभी को बताना चाहूंगा हमारे बीच मौजूद है नवाट के अध्यर्च दॉक्टर हर्सकुमार भानवाला साहब जो आज फांडेशन दे लेक्चर देंगे और सभी को सम्रोधित करेंगे मैं विश्विद्याले परिवार के होर से डॉक्टर हर्सकुमार भानवाला साहब का स्वागत करता हूँ अभिननन करता हूँ मंत्री जी का हमारे मंच की होड़ आगमन हो चुका है आप सभी से अनरोद हो क्रिप्या अपने अस्थान पर खड़े गोकर हमारे मानिनिये मंत्री जी का स्वागत करें हमारे मानिनिये क्रिशी संप पसुयों मतस्चिर कास्त मंत्री दिहार स्री प्रेम घुमार जी आज के मुक्यति थी है उनका आगमन हो चुका है महब है आप से अनरोद है क्रिप्या मंच पर आसील वोकर हमारे जिसी विध्याले की सोभा वढ़ाएं मैं सभी गंजमान तीतियों से अनरोद करता हूँ कि वे मंच पर पढ़ारें वा अपना अस्थान घृहन करें मंच पर आसील होने के लिए मैं बुलाना चाहूंगी डॉक्टर हर्स्क मार्भानवाला प्रेसिडेंट नाबार डॉक्टर एनार विश्वास डिरेक्टर आईजी आई एमस पतना मेडम सिखा सिर्वास्तों एंबी कॉंफेट पतना अन्रेवर वाइस चांचलर बिहार एनिमल साइशेज सिंशी द्ओक्तर रटापानचिट अंबस्टर पीके कपोर डिरेक्टर रिचर्च डॉक्तर रडीन कुमार धन्यवाद बहुत है आप सभी का दिहार पशी विज्ञान जिस्वी द्याले के दीतिय अस्थापना दिवस समारों के पावन आसर पर हार्विक अभिनंदन है आदे काल से ही हमारी भारतिय शंस्क्रिती में सिख्षा का बड़ा महत्व रहा है सिख्षा को अमरत्व का स्ताधन माना गया है एवन यह माना जीवन का एक महत्वन अंग के समान है और सिख्षा हमें पुस्तकों से निलती है कहते हैं सुझे ना जब कोई निदान पुस्तक से मिले समाधान पुस्तक देती हमको ग्यान जब होता मन परिशान आईए हम अपने अतीथियों का स्वागत एक अनुखी परंपरा बुकी और बुक्स की द्वारा करें ये किताबी कुछ खास हैं एवं विस्वी द्याने द्व संकलीत एवं प्रकाशित हैं ये पुस्तकों का गुछ हैं हैं बुक पॉर बेटनेरियन, पॉल्टी प्रोडक्शन, बुकलेट और एक्टिविटीटीज और अचीव्मेंट्स आफ बेटनेरी होस्पिटल, इस विद्याले का प्रथम न्यूजलेटर, युनिवसिटी आट ग्लांस अबाउ डिरेक्टरेट आफ रिसर्च और एक्टिविटी और एक्टिविटी और एक्टिविटी और विट्नरी अमर्जेंसी रिसपॉंस यूनिट, इन पुस्तकों के गुछ से मैं माने लिय कुलपती महोदै डॉक्तर रामेश्वर सिंग जी से शादर निये दर क करना चाहूंगी कि आज की हमारे मुक्यति थी डॉक्टर प्रीम कुमार जी का स्वागत पुस्तक गुश भीट कर करें। धन्यवाद महुझे एक बर पुला मैं औरेवी वाइस चांसलर सरसी निवेदन करूंगी कि पुस्पस गुश भीट कर हमारे प्रेसिडेंट नाबाड डॉक्टर हांस कुमार भानवाला को स्वागत करें। पिना किल्पती महुझे से निवेदन मैडम सिखा सिरवास्तों एमडी कॉंफेट पटना का उस्तक गुश भीट कर स्वागत करें। पिना निवेदन कुल्पती महुझे से दॉक्टर एनार विश्वास डिरेक्टर आइजी आइमस पटना का स्वागत उस्तक गुश भीट कर करें। धिन्यवाद महुझे अब मैं इस विश्विद्दाले की छात्रा कंचन से निवेदन करूंगी। हमारे कुल्पती महुझे दॉक्टर रामिस्वार सिंजी को उस तक गुश भीट कर उड़ी उनका स्वागत करें। इस विश्विद्दाले की छात्रा कंचन हेल्प करेंगी। हमारे रजिस्टार से डॉक्टर पी के कपूर उस तक गुश भीट कर हमारे कुल्पती महुझे का स्वागत कर रहे हैं। धन्यवाद महुझे इस विश्विद्दाले की छात्र चंदन से निवेदन करूंगी। हमारे रजिस्टार दिहार एनिमल साइंसेज इंवर्सिटी डॉक्टर पी के कपूर का स्वागत उस पक गुश भीट कर करें। धन्यवाद अब मैं इस विश्विद्दाले के छात्र अपूर्वा से निवेदन करूंगी। हमारे डिरेक्टर रिसर्श डॉक्टर रविंद्र कुमार का स्वागत उस तक गुश भीट कर करें। अब मैं मंच पर उपस्थित सभी अतीतियों से आगरा करता हूं कि वे दीप प्रजुलित कर इस कारेक्रम का विजुवत शुभारम करें। दीप प्रकाश का गो तक है तो प्रकाश ग्यान का। प्रमात्मा से हमें संपूर्ण ग्यान मिले। इसलिए दीप प्रजुलन करने की परंपरा है। जिस प्रकार दीप की जॉती हमेशा उपर की और उठी रहती है, उसी प्रकार मानों की भृति भी सदा उपर ही उठे, यही दीप प्रजुलन्गार्थ है। धिस्ट गुद्धी, मिनाशाए, दीपो जॉति, नमस्थुते. अंदकार को दूर भगाने के लिए दीव जलाने की परंपरा वर्सों से आ रही है और इसलिए किसी कारिक्रम का शुहारंग हम दीव जलाकर करते हैं आप सभी का धन्यवाद महोद है विद्या के मंदिर में अध्यानता रुपी अंदकार को दूर करने वाली माश्वरसती को अगर याद ना करें तो कुछ हमारा कारिक्रम अधूरा रहेगा इसलिए मैं इस विद्याले के छात्राओं से सभस्वती बंदना के लिए अनुरूद करूंगी इसलिए मैं इसलिए अध्याले के लिए अनुरूद करूंगी इसलिए मैं इसलिए अनुरूद करूंगी इसलिए मैं इसलिए मैं इसलिए अनुरूद करूंगी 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 जाने जाने नी तुझखे मंतर उद्याने को आरी शक्ती तर्शमा में आरी शक्ती तर्शमा में तुझखे उधिर बादे वीना मानी तादे तादे आरी श्क्ती तुझखे में आरी शक्ती तर्शमा में आ इस आयारे वादे वादे आ इस आयारे वादे जिना वादे वादे आर दे सरट वदी शखरीि सरत वदी बहुत बहुत धन्देवाद अब मैं हमारे माननिय कुल्पती महोदे डॉक्टर रामेश्वर सिंग को स्वागत भासन के लिए आमंत्रित करता हूँ माननिय कुल्पती महोदे से आगरा है कि वे हमें संबोधित करें अभी अभी हमारे बीच मंच पर आसीन हुए हैं पुर्व पशुपालन मंत्री श्री महाचंद प्रशाद सिंग जी इनके स्वागत के लिए हम आतूर हैं विस्विद्याले की छात्राओं से निवेधन करूंगी कि हमारे कुल्पती महोदे के द्वारा उस्तक्टर स्वागत करें कुछ भेटकर मंत्री महोदे का स्वागत करें हमारे कुल्पती महोदे डॉक्टर रामेश्वर सिंग जी स्वागत कर रहे हैं पूरव पशुपालन मंत्री स्री महांचंद प्रशाद सिंग जी का क्रिप्यार तालियों के साथ इनका स्वागत करें धन्यवार्द अब कारिक्रम को आगे बढ़ाते हुए वेलकम एड्रेस के लिए मैं आमंत्रित करना चाहूंगी अपने कुल्पती महोदै डॉक्टर रामेश्वर सिंग जी को सर प्लीज नमस्कार हमारे स्थापना दिवस समारों के उसर पर मुख्या थी थी माननिये किर्शी सहपसुय हम मत से संसाधन मंत्री डाक्टर प्रेम कुमार जी स्थापना दिवस व्याख्यान प्रस्तूत करने है तुपधारे नाबाड के चेर्मेन श्री हर्श कुमार भानवाला जी हमारे बीच आईजी आई एमस के डारेक्टर डॉक्टर अनर बिश्वास जी पूर्व मंत्री डाक्टर महातन प्रशाद जी मैडम शिखा श्रिवास्तो जी रेजिस्ट्रार डाक्टर पी के कपूर जी हमारे सिर्धे वरिष्ट मार्ग दर्शक डाक्टर अलावदिन एहमद साब डाक्टर मिश्रा जी और हमारे बहुत से विद्वान जो यहां पर उपस्तित हैं राज्य सरकार के अधिकारीगन हमारे विश्विद डेले के सीनियर ऑफिशर्स बी आईटी के अधिकारीगन बी आईटी के शिक्षक क्रमचारीगन सभी फैकल्टी मेंबर्स मीडिया और ट्रेस के सभी परतिनिदी डेवियो और सर्जनों मैं विश्विद डेले के स्तापना दिवस पर पधारने के लिए आप सब का हार्दिक स्वागत करता हूँ सर उपर्थम मैं हर्दे की गहराईयों से माननिये मुख्यमंत्री जी का हार्दिक धन्यवाद करना चाहूँगा सर को आज के कारेकरम में आना था मुझे खेद है कि अपरिहार ये कारणों से आप नहीं आ सके आपका अशिरवाद वे मार्ग दर्सन हमारे साथ है हम सब आने वाले दिनों में इस केंपस में आपके आगमन को लेकर अती उत्साहित रहेंगे मैं माननिये मुख्यमंत्री स्री सुषिल कुमार मोदी जी का भी धिन्यवाद करता हूँ आपका इस विश्विद्ध दैले के साथ विशेष लगाव है आपको कल अचानक से दिल्ली जाना पड़ा और हमारे कारे करम में नहीं पदार सके आपका आशिरवाद हमें हमेशा मिलता रहेगा हमारे अभी भावक, हमारे विभाग ये मंत्री डाक्टर प्रेम कुमार जी का मैं हारदी का भी नदन करता हूँ आपके वहुमले मार्ग दर्सन में हम नित्प्रगती के पचपर आगे बढ़ रहे हैं और आपके नित्रतु का हमारे विश्विद्याले को लाब मिलता रहेगा मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ सर आपके मार्ग दर्सन में युनिवर्स्टी के नए कदम बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे और अपने सपनों को साकार कर पाएंगे मैं डक्टर हर्ष भानवाला चेयर में नबार का भी स्वागत करता हूँ डक्टर भानवाला ने किर्शी और सिचाई आधार भूत संरतना के निर्मान के माद्यम से किसानों की आयब बढ़ाने की दिस्ता में निरंतर काम किया है उन्होंने देर गवदी सिचाई निधी के माद्यम से सिचाई के लिए और डेरी आधार भूत संरतना विकास निदी के माद्यम से डेरी के लिए आधार भूत संरतना के वित्त पोशन हेतू प्रियोजना बद्ध पदिती की सुरुवात की और उनके कुसल नेतरतों में नाबार की प्रिसंपत्ती दो लाक बतिस जार साथ सो साथ करोड से बढ़कर क अपनी पहुंच को और अधिक बनाया है आपका स्वागत है डक्टर बानवाला आपने हमारा स्थापना जिवस व्याख्यान का नुरोद स्विकार किया मैं मंचपर और सभागार में उपस्तित सभी गंडमान्य अतित्यों विध्यारतियों किसानों प्रेस और मीडिया के प उनका स्वागत करता हूं आपके सबके सहयोग से युनिवस्टी का तेजी से विकास हो रहा है हमारे बीच डक्टर अलावदीन एहमद साब हैं डक्टर एचर मिस्रा हैं जो बहुत ही विख्यात अकडमिशन हैं एकडमिक लीडर्स हैं मैं उन सबका भी स्वागत करता हूं और जो सहयोगी हमारे वरिष्ट सहयोगी यहां आई हुए हैं उन सबका स्वागत करता हूं पसुधन और मात्सी की का महतव हम सब जानते हैं हमारे प्रदेश की अधिक तर आवादी करीबा 89 परसेंट आवादी हमारी गाउं में रहती है आजीविका के लिए पोशक भोजन के लिए किर्शी कारियों के लिए यह पसुधन कितना महतो पूर्ण है यह सब हम जानते हैं और पसुपालं किर्शी फसलों के मकाबले अधिक टिकाउव भी मना जाता है आप दागे समय भी खेट फसले बरबाद हो जाती हैं बाड में चली जाती हैं लेकिन फिर भी जानव विज्ञान और शिक्षन का परशिक्षन का ये हमारे विश्व विद्याले को दिया गया इसमें परदेश में चिकित्सकों की कमी को दूर करने के लिए फील्ड में कारियरत चिकित्सकों की कंटीनियूरिंग एजुकेशन की विवस्ता करने के लिए विभाग के साथ मिलकर प पसुपालन वा मत्सपालन संबंदी सेवाओं में मदद करने के लिए किसानों और उद्यमियों को परशिक्षन परदान करने के लिए उच्च शिक्षा और उनसंदान के द्वारा फिशरी डेरी पोल्टरी बकरी पालन शुकर पालन इत्यादी को बढ़ाने में मदद करने के लिए हम परतिबद हैं हमारे विश्वेद्याले को कार्ये करते हुए दो वर्षे अधिक हो गए हैं इन दो वर्षों में हमने शिक्षा की गुणवत्ता सुधार कर योगे डाक्टर बनाने की मुहीम शुरू किये हैं कक्षा में लेक्षर्स और प्रियोग आत्मत गया है विद्यार्थियों के इंटरंशिप के लिए राष्ट्रिय स्तर पर आईश्यार के संस्तानों जैसे आई वी आराई इजतनेगर एंडियरा करनाल में भेजा जा रहा है बाकी स्टेट अग्रिकल्टर इंट्रीज में भी हमारे इंटरंस ट्रेनिंग के लिए जा रहे है इसके अच्छे प्रिनाम भी मिलने लगे हैं मैं शेयर करने चाहूंगा कि हमारे विद्धयार्थियों ने इस वर्ष आईश्यार की परिक्षाओं में जा रैफ जूनियर रिशर्ट फैलोश्यप और शीनियर रिशर्ट फैलोशिप हासिल करके यहां की शिख्षा की गु इश्यार नजी दिली तथा विश्व बेंक से पोशित नेशनल एगरिकल्चर हायर एजूकेशन प्रोजेक्ट के माध्यम से हम सिक्स को वे विद्यार्थियों को देश विदेश में परस्टिक्षन दिलाने लेबरेटरी के आधूनी करने आधूनी को उपकरन अर्जित करने फार्म तथा प्रसुचिक्षन सेल का प्रबंदन सुधार ने प्लेश्मेंट सेल प्रस्टिक्षन सेल तथा एलुमनाई सेल का गठन करने का काम तेजी से कर रहे हैं हमारी मिसंधान प्रिजनाएं भी टीवर गती से आगे बढ़ रही हैं बारत सरकार के गोकुल मिसंध के माद्यम से 20 करोड लागत से भरुन प्रत्यारूपन प्रियोजना स्विक्रत हुई है इस प्रियोजना के अंतरगत अधिक दूद देने वाली देशी गायों के संरक्षन तथा समवर्दन का कारिय हमारे फार्म पर शुरू हो चुका है इसमें हम साहीवाल, रेड़ चिंदी, बिहार स्टेट की बचाओर और इसी छेतर की गंगा तीरी गायों को इसमें सम्मिलित किया गया है राष्ट्रे एकरशी विकास योजना, आईशियार का नेशनल अग्रिकल्टर साइंस फंड, डिपार्टमेंट अफ बायो टेक्नलोजी, डिपार्टमेंट अफ साइंस एंट टेक्नलोजी और दूसरी फंडिंग एजिंसीज के माद्यम से बहुत सी नई प्रियोजनाएं हा राष्ट की जितनी यूनिट हैं उसमें पर्थम स्थान पर रहे हैं, और पिछले वर्स हमने ग्राम प्रिया तथा वन राजा के असी अजार से भी अधिक मल्टी परपस पोल्ट्री बर्ड्स के चूजे किसानें को वित्रित किये हैं, और फूट एंड माउट डिजीज के और इंडिया कॉडिनेटिड रिसर्स प्रोजेक्ट में भी हम काफी अच्छा काम कर रहे हैं, आईशियार के द्वारा एन्ने एचीपी प्रोजेक्ट और एफमडी प्रोजेक्ट दोनों की सरहना की गई, पटना के बाहर हम नए केंदर सुरू करने जा रहे हैं, गोपाल ग स्थ विण्ट जोन्स में पस्व वज्ञान केंद्रों की इस्थापना का परस्ताओं केंद्रिय एक कुटण पर छेत्र पतनां पतना, ताथा पसूत पादनम स्वास्थ संस्थान पतना को भी बिहार पस्व वज्ञान विष्व और ला के तहत अंतृत किया जाना हैं, आप प्रिशर होगा बड़े हर्ष के साथ वताराओं कि इसी वर्ष महा महीम राज्यपाल महुद्य द्वारा अक्तुबर महा में पर्थम दिक्षान समारो आयोजन करने का स्विकर्ती भी दी गई है तो ये भी हम इस वर्ष कर लेंगे विगत वर्ष किसेंगंज प्रिशर में सब्सक्राइब कि मार्च 2019 से किरशी विग्यान केंदर जमुही हमारे विशव द्यले का अंघ बन गया है इसके लिए हम भारते क्रिशन संदान परिशद के भी आभारी हैं किरशी विःण केंदर के माध्यम से हम किसानों से सीदे तोर पर जोड़कर अपने परशार कारियो को आगे बढ़ा सकेंगे जम्मू से किसान भाई बेन आज के कारे करम में सामिल हैं मैं उनका विशेश स्वागत करता हूँ अभी नंदन करता हूँ अगले वर्ष से केंपस में परदेश के दूसरे पसुस्वा चिक्षा महाविद दैल्ले के बनने से परदेश में पसुचिकित्सकों की आरही कमी को हम दोर कर पाएंगे तथा परदेश के पसुपालकों को बेहतर सेवाएं मिल सकेंगी विश्विद्देला के परमंदन में ये गवर्नेंस के छेतर में आशातीत प्रगती की जा रही है 50 MBPS की इंटरनेट कनेक्टिविटी का थारिये नेशनल नॉलिज नेटवर्क के माद्यम से पूरा किया गया है और गीगाबिट कनेक्टिविटी का लोकल एरिया नेटवर्क का आडर प्लेस कर दिया गया है ये भी काम शुरू होने वाला है NIC नेशनल इफर्मेटिक्स सेंटर के माद्यम से चानिक क्या सॉफ्ट्वियर इंप्लिमेंट करके academic automation लागू कर दिया गया है और procurement में सरकार का government e-portal है जिसको jam कहते हैं जिसमें पारदरसिता के साथ खरीदारी की जा सकती है उस पर काम करने में उत्कृस्ट कारिये के लिए सभी परदेश के विश्व विभागों को में हमारा चौथा स्थान है और universities में हमारा पहला स्थान है इसके लिए वित्व विभाग से ये पुरिश्कृत किया गया है अगले वर्स में मुझे उमीद है कि हम e-office का भी पूरी तरह से इंप्लिमेंटेशन कर देंगे इसके लिए हम NIC के संपर्क में हैं हम सब स्थत प्रियास करके अपने परीशर को हरा बरा स्वच तदा सुन्दर बना रहे हैं सौर उर्जा से बिजली उत्पन करने के लिए 310 किलो वाट कैपस्टी के प्लांट लगाने के लिए हमने ब्रेडा को प्रस्ताव भेजा था जिसे स्विक्रित कर लिया गया है हम देश-विदेश के संस्तानों के साथ पार्स पर संबंद विक्षित कर रहे हैं वन्य जीओं पर अनुसंदान करने एतू पटना जू के साथ समझोता ग्यापन किया गया है आज के युग में वन्य जीओं का अध्येन बहुत ही महतो पूर्ण है आपको ये जानकर भी प्रसंता होगी कि हम वन्य प्राणी फोरेंसिक प्रियोग साला वैस्वास्त केंदर की स्थापना वन्य विभाग के माध्यम से करने जा रहे है ये अपने आप में एक नूठी पहल होगी जो बहुत कम वेक्नरी युनिवरस्टीज के पास है इसके लिए मैं वन्य विभाग का आभारी हूँ उन्होंने खुझ से ये आफर हमें दिया है वाइड लाइफ इंस्टिचूट अफ इंडिया और ऑक्सफोर्ड युनिवरस्टी के माध्यम से हमारे दस वैग्यानिकों को परसिक्षन दिया जाएगा और जनवरी में हमारा पहला बेच इस साल चला जाएगा इस परसिक्षन के लिए हमारे विद्यार्थी अंतर विश्व विद्याले कार्यकरों में बढ़ चड़ कर भाग ले रहे हैं बिहार वेटनरी कॉलेज की बैडमिंटन की टीम ने पंदनगर यूनिवरस्टी में आयोजित सभी वेटनरी कॉलेजिज के मकाबले में महीला बैडमिंटन चेंपिनशिप जीत कर आए मैं सभी बच्चों को बढ़ाई देता हूँ इसके अधिरिक्त और भी गतीविदियों के अच्छे प्रिणाम हमारी टीमों को मिले हैं चाहे कल्चरल एक्टिविटीज हों चाहे अकेडमिक एक्टिविटीज हों विद्यार्थी हमारा नाम सब्जेगे रोसन कर रहे हैं मैं आशा करता हूँ कि आने वाले वर्सों में हमारे विद्यार्थी और अधिक सफलता प्राप्त करके दिखाएंगे मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप सबके सहयोग से हम अगले वर्स में परदेश के किसानों विद्यार्थियों तथा नीती निर्माताओं की अपेक्षा के अनुरूप चहुमखी प्रगती प्राप्त कर सकेंगे इस अवसर पर यह विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि यह विश्विद्याले राज्य अमसरकार की सभी अपेक्षाओं को पूरूंत खरा उतरेगा और आने वाले समय में एक अगरनी विश्विद्याले के रूप में उबर कर सामने आएगा सभी उपलब्दियों के लिए मैं क्रमचारियों, विद्यार्थियों, शिक्षिकों और वरिये अधिकारियों को उनके अथक सहयोग के लिए, प्रियास के लिए साधुवाद देता हूँ और उनका धन्यवाद करता हूँ अंत में मैं एक बार पुने मानिये मंत्री जी, चेर्मेन नवाड, डॉक्टर विश्वास, मंत्री जी, हमारे शिखाश्रिवास्तव जी और सभी गणमाने अतिथी गण जो सामने सभागार में बठे हुए हैं, उनका हारदिक स्वागत हैं, आभार परकट करते हुए अपना स्थान गरेन करता हूँ, जैहिन, धन्यवाद धन्यवाद महोदे, आज इस विश्विद्याले के द्वीतिय अस्थापना दिवश्वामा रोका सुभारंब हो चुका है, अब मैं आज की अतिती डिरेक्टर आईजी आईएमेस डॉक्टर एनार विश्वास से निवेधन करूंगी कि दो सब्द कह इस पावन औसर पे हमा अमान बढ़ाएं, सर प्लीज। और रमस्षर सिंग, रेस्टर दॉकृर एड़्। रविंडर कुमार, मादम सीखाश्यवास्तूप और विश्वास्तूप ठोल प्से अज्य। और इस प्लिवमन कर दिस्प्र इंप। उस्टितूट serवणी निवेश्वास्तूट। प्रेस्चाना कर्ष्ट अभराव ठवस्त्पल इस ब्रामस्त्यल आुन हाज थार आपकंट्थ भाविग। अनननननन पनल इन जो क्रहाई है गोग नीज है प्राम केष्ट रिछो अन्ही मतलिगी तर्दास जो रहत धने मिलिश्या ऐ default सही कम अछ्यवर केष्टों के दिल्स Question So that should be a combined research activity between the veterinary scientist and medical scientist. And about the teaching, now the teaching pattern is also changed with modern high-tech policy. Now teachers, I should say the teacher should be facilitator, because a lot of information is available with Google and Internet. So our job as a teacher is just to facilitate what to learn, how much to learn, and because a plethora of information. In the morning, in our medical curriculum also, a lot of change is happening there. A foundation course, how to be a good human being, what is the human value. Not just a booklet of information, not a robot like that. So that human touch to the patients is very much important. Similarly, in veterinary science also, touch to the animals. They cannot speak, but they have all the qualities of like a human, and they need to be treated well. I have seen when I, it's my sixth year in IJMS, a lot of guys, boys, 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 I said, let's go, they need to eat food. But unfortunately, it's very, very poor. Our very visionary and honorable chief minister told that it is good that they are put in some cattle and other thing, and they will get good treatment. So with this few hours, I again, best wish, and whatever help is needed, we can do collaborative research here. Like we had, we have a challenge, you know what happened in Muzhafarpur, that acute inflammatory syndrome, still the root cause is yet to know. So we have to, we have to find, recently, chief ministers have called me and with so many other scientists, and they told that we have to find the root cause. Maybe it's a, we have to be in a holistic way. Somebody came from Lucknow, he told that this herbal puria, it has some value. And then we have, immediately, CM told me, you have started research, and we have already started, I have appointed about 11 scientists at IJMS, and we are doing research. Somehow we have to find some root cause. And as this institute is going, why not it should be the best institute in the country? And where there is a will, there is a way. We can find, like, whatever we are developing in IJMS, and I wish this institute also be developed like the best institute in the country. Again, I, thank you for calling me. Thank you. Thank you. All India Ruler Financial Inclusion Survey, NAFIS 2016-17 की कलपना, डिजाइन और संचालन किया है, जो देश में अपनी तरह का पहला सर्वेक्षन था, जिसमें वित्य शमावेशन से जुड़े सभी पहलूओ को व्यापक रूप से शामिल किया गया है. आपके व्यापक अनुभव और योगदान के लिए, डॉक्टरेट अफ साइन्स की मानत उपादी से सम्मानित किया गया. डॉक्टर भानवाला, IRM आनन, IIM रोहतक, NCDC, NIBM जैसी कई संस्थाओं का मार्ग दर्शन करते हैं, साथ ही Bankers Institute of Ruler Development, नाबाड Consultancy Services और नाबाड के प्रिवक्षन बोड के अध्यक्ष भी हैं. आप एसिया Pacific Ruler and Agricultural Credit Association के उपाद्यक्ष भी हैं, जो एसिया और प्रशांथ छेत्र के 24 देशों में 84 संस्थानों का एक संग है. आपको रूलर फाइनांस, बैंकिंग और कोपरेटिव डेवलप्मेंट का लंबा अनुभाव है. डॉक्टर हर्ज कुमार पानवाला साब. नमस्कार सब आपको सबसे पहले. मंच पर विराजमान डॉक्र प्रीम कुमार जी, मंत्री अनिमल साइंसेज, डॉक्टर रमेश्वर सिंग जी, डॉक्टर विश्वास, ओम फेट की मैनेजिंग डिरेक्टर, राइस्टार यूनिवर्सिटी के, फॉर्मर मिनिस्टर अनिमल रिसूर्सेज बिहार, यूनिवर्सिटी के, स्टाफ, स्टूरिंस, फॉर्मर ओफिस बेरर्स, और माई कुलीक्स फॉम नाबाड और मंचासीन, बाकी लोग जो पस्तित हैं, और किसान जो बिहार के अलग अलग जगह से आएं. सबसे पहले, मैं पूरी यूनिवर्सिटी के सब लोगों को, और खास करके डॉक्टर अमेश्वर सिंग को, इस्तापना दिवस के लिए बढ़ाई देना चाहूंगा. सबस्तापना दिवस किसी भी संस्था के लिए एक यादगार दिवस होता है, क्योंकि वो हमें याद दिलाता है कि हमने अभी तक क्या किया है, और उस दिन हम बैठ करके ये भी विचार करते हैं कि अभी कितना कारे करना और बाकी है. शुरुआत जो पांच वेटनरी कॉलिज से देश में हुई थी, पटना का वेटनरी कॉलिज शायद उन में से अकेला था, पांच वाँ मेडिकल कॉलिज था, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो. सबसे पुड़ाने वेटनरी कॉलिज से उभर के एक इनुवस्टी के तौर पे अपने आपको स्तापित करना और पुरे बिहार के ही नहीं राष्ट की समस्याओं पर जो पशुआ धारित समस्याओं हैं, उनको समाधान के लिए अपने आपके, अपने आपको ततपर रखना और अपने स्टाफ को प्रेरित करना एक जोड़दार करता हुए, मैं समझता हूं, इनुवस्टी के लिए हमें सब को एक ताली जोड़दार बजानी चाहिए, अच्छे कारियों के. अगर आप पूरे विश्व में, जो एग्रिकल्चर जीडीपी अर्जित की जाती है, उसका मुल्यंकन करें, तो उसमें से करीब 40 प्रतीशत जीडीपी ऐसी है, जो एनिमल रिसोर्सिस से आती है. तो वर्ल्ड ओवर, हम सब को ग्यात है, कि एनिमल रिसोर्सिस का क्रिशी के अंदर एक अत्यंती महत्वपूर्ण स्थान है और हमेशा बना रहेगा. ये सिर्फ 40 प्रतीशत कॉंट्रिब्यूशन से ही एक हंकित नहीं होता है. ये इस बात पर भी नेबर करता है, कि एनिमल रिसोर्सिस को पनपाने में और आगे ले जाने में, बड़ा जेंडर सुधार भी होता है. अगर आप एम्प्लॉइमेंट देखेंगे, जो एनिमल रिसोर्सिस को पालने में उप्योग की जाती है, तो उसमें महिलाओं का जोरदार स्थान है, हमारे देश के अंदर. तो ये सिर्फ मुल्यंकन इसका इस चीज से नहीं होना चाहिए कि 40% शेयर है, लेकिन इस चीज से होना चाहिए कि उस आबादी के द्वारा है, जो अधरवाइस GDP की कॉंट्रिबूशन में जिसका बहुत जादा योगदान गिना नहीं जाता. घर में इतना कारे करती हैं, उसकी कोई वैलिवेशन नहीं है, GDP के अंदर, लेकिन इसमें वैलिवेशन दूद के उत्पादन से, मीट प्रड़क्शन के उत्पादन से, एक्स के प्रड़क्शन से, उन सबसे, उनके कारे की कॉंट्रिबूशन GDP के अंदर सिधे तोर पर आती है. आज अगर आप देखें, तो तीस अजार करोड से ज़्यादा का एनिमल सेक्टर से पूरा एक्सपोर्ट इंडिया के द्वारा भार किया जाता है. काफी अच्छा शेर है, करीब 20 प्रतिशत शेर है हमारा एक्रिकल्चर एक्सपोर्ट का पूरे एक्सपोर्ट के अंदर. और उसमें भी अगर आप देखें, तो उपर की जो चार केटेगरीज हैं, जिनका मेजर कॉंट्रिबूशन होता है, उसके अंदर मीट प्रडक्शन और एनिमल प्रडक्शन समंदी चीजें आती हैं, फिश्रीज प्रडक्शन, एक्वा कल्चर, दो चीजें खूब खास करक हैं, चावल छोड़ दीजिए और चाय छोड़ दीजिए, इनके अलावा मीट और एनिमल प्रडक्शन से समंदी चीजें ही, दूद प्रडक्शन से चीजें ही सामने आती हैं, हमारे देश के अंदर कृशी का योगदान, पूरी जो राष्टर की आये हैं, उसके अंदर 14 प करीब 27 प्रतिशत कॉंट्रिबूशन एनिमल रिसोर्स्स सेक्टर से आता है, तो करीब करीब एक तिहाई कृशी उत्पादन एनिमल रिसोर्सी सेक्टर से आता है, तो ऐसी परिस्थिती में हम जब भी किसानों की आय बढ़ाने की बात करते हैं, या फार्मर्स हाउस बढ़ाने की बात करते हैं तो ज्यादा तर हम क्रॉप्स के ओपर फोकस करते हैं और एनिमल रिसोर्स को सेकेंडरी स्थान देने का हमारा मन बना रहता है अर्षान जिस सेक्टर से 30 प्रतिशत ग्रोथ आती हो तीश प्रतिशत contribution आतो एगरिकल्चर इंकम का जिस प्रतिशत से largest employment मिलती हो क्रिशी के अंदर जिस सेक्टर से महिलाओं को खास करके जुड़ा होता है और जिसकी ग्रोथ क्रॉप प्रडक्शन से करीब दुगनी हो ऐसे सेक्टर को विक्सित करना अगर बिहार की सरकार का मुख्य उदेशे बन जाता है तो कोई गलत बात नहीं है जो एक समय था जब देश के अंदर फूड सिक्यूरिटी हमारे को खाने के लाले पड़ गए थे और हमें खाने के लिए अलग सीरियल्स को इंपोर्ट करते थे तो हम उस समय से बाहर आकर के आज फूड सिक्यूरिटी की बज़ाए नूट्रिशन सिक्यूरिटी की बात करने लगें तो नूट्रिशन सिक्यूरिटी की जब बात आती है और वो जुड़ाव है विश्वास साब की एरिया से भी जब हम अच्छा नूट्रिशन लेंगे तो बिमारियां कम होंगी हमारी रोगों से लड़ने की एक शमता बढ़ेगी और हर वेक्ति स्वस्त रहने से अपना योगदान राष्ट्रिय इंकम में और स्वतेह के लिए अच्छी तरह से कर पाएगा तो ये जो नूट्रिशन सिक्योरिटी की बात होती है इसके अंदर अनिमल रिसोर्स का बहुत बड़ा योगदान है जो अच्छे प्रोटीन सोर्से हैं या तो मीट से में अगर हमारे यूत का पोटेंशियल अच्छी स्पोर्ट की संभावना में तबदील करना है या अच्छे सेहत मंद वर्क फोर्स के लिए करना है तो उसके अंदर अनिमल सेक्टर का बरपूर योगदान रहेगा मैं समझता हूं संभावना अनिमल रिसोर्स में शुरू से रही है एक समय था जब हम आजाद हुए थे तो 100 ग्राम से कम का दूद मिलता था पर व्यक्ति के लिए और आज हम 350 ग्राम दूद हर व्यक्ति के लिए पैदा कर पाते हैं और आज विश्व के अंदर हम मिल्क प्रड़क्शन के अंदर सबसे बड़ी ताकत के रूप में उभर के आये हैं हैं वी आर दे लाज़ेस प्रिडूसर आफ मिल्क इन दे वर्ल तो यह एक अचीवमेंट है लेकिन इस अचीवमेंट के साथ साथ कुछ प्रॉब्लम्स जुड़ी हुई हैं क्योंकि जब भी में सीजन आता है मिल्क प्रड़क्शन का सरदियों के अंदर तो किसानों की एक समझ से आती है काफी किसान अपनी दूद को सड़कें उगे वर फैकते नजर आते हैं कई स्टेट्स के अंदर यह दिखाता है कि कहीं ने कहीं जो उसकी लागत है दूद को पैदावार करने के लिए और जो उसको रिटरंस मिल रहे हैं वो शायद कहीं उसके अंदर मिसमैच है तो जहां हमने इतनी पैदावार की दूद की हमें ऐसी एक शमता भी पैदा करनी चाहिए कि सारा का सारा मिल्क प्रिड्यूस हो पाए जो प्रिड्यूस होता है वो प्रॉसस हो पाए और वो ऐसे समय के लिए भी हमारे पास रहे जब हमारा दूद की पैदावार कम होती है आप पाएंगे कि पहले हम ट्रेडिशनली सिर्फ घी एक ऐसी प्रड़क्ट थी जिसको हम कनवर्ट कर पाते थे लंबे समय तक या घर में इस तरह के लड़ू अगरा बना ले दे जो शौट डूरेशन के लिए मिल्क प्रॉसेसिंग प्रॉसेस्ट मिल्क की नॉन सॉलिड फै हम भी 30-40 तरह के नई प्रॉडक्स बन सकते हैं जो मिल्क को तब्दील करके लंबे समय तक रख सकते हैं और उसके साथ साथ उसकी ऐसी संभावना पैदा करते हैं कि जो जिस व्यक्ति को जैसा चाहिए उसी अनुरूप से उसको ले सकते हैं अगर किसी को फैट समझ में नही जाता है तो जो इसके बाइप रॉट्ट्स हैं दूसरे जिनके अंदर प्रोटीन और फैट्स के लावा भी समावना आए इस तरह के प्रॉडक्स को लीजिए तो जहां हमने मिल्क प्रोसेसिंग के अंदर महारत आसिल की आने वाले समय में हमें मिल्क प्रोडक्शन में जहां की अभी मिल्क प्रोसेसिंग में भी महारत आसिल करनी पड़ेगी और आप सब याद करते होंगे कि हमने वाइट रेवलूशन लाए थे एटीज के अंदर असी से लेके 1920 तक 40 साल गए उस वाइट रेवलूशन के बाद भी तो हमें कुछ करना चाहिए जो हमारी कॉपरिटिव सुसाइटीज की प्रोसेसिंग कैबेबिलिटीज थी वह अभी ज़्यादा तरह स्टेट्स में वहीं की वहीं हैं जहां 20 साल पहले थी थोड़ी बहुत बड़ी होंगी कुछ स्टेट्स के अंदर और जितना दूद पैदा होता है उसका 20 प्रतीशत दूद ही प्रोसेस किया जाता है मिल्क प्लांट्स के अंदर क्यों नहीं कर पाते क्योंकि वह सर्रचन नहीं है कि मैंने वहाँ दूद पैदा किया और जब तक मिल्क प्लांट तक आएगा इतना दूर है क्योंकि छोटे-छोटे किसान इसको पैदा करते हैं और इकठा करके लाने में इतना समय लग जाता है और हमारी सर्रचन ऐसी नहीं है कि हम अच्छी क्वालिटी का मिल्क मिल्क प्लांट तक लाएं तो हमें इस सारी वैल्यू चेन को अच्छी तरह से समझ के एक ऐसा इंफ्रास्रक्शर डेवलप करना पड़ेगा ताकि प्रक् देखा है अगर आप हमारे देश के अंदर आप सब जानते हैं करीब स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स पिचासी प्रतिशत जो हैं क्रिशी की हिकाईया हैं जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं चौदा करोड देश के अंदर किसान है तो उसमें से पिचासी प्रतिशत ब करीब है जो कॉंट्रिब्यूशन एलिवन एले सेक्टर से आता है वो बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है उनकी आयों को बढ़ाने के लिए तो अगर हमें पिचासी प्रतीशत लोगों को इकठा करके चलना पड़ेगा तो पहले एक जोरदार प्रियास वादा कॉपडे सुस बनी थी और मिल्क सुसाइटीज के साथ साथ अभी चार-पाथ साल से फार्मस प्रिड्यूसर्स और्गनाईशन की बाद चली है कि कॉपडिब्य सुसाइटीज के अलावा भी क्या हम कमपनिय फॉर्म के अंदर किसानों को इकत्र करके छोटे किसानों को इकत्र करके उनके अच्छे मुल्य को उपलब करा पाएंगे और प्रोसेसिंग सेक्टर को भी इसे फाइदा हुआ क्योंकि एक साथ उनके चीज़ों को इकठा करके ट्रांस्पोर्टेशन कास्ट बचेगी लॉट साइज बेगर आएगा और इंफ्रास्टर बनाने में भी आसानी रहेगी तो हम सब को आने वाले समय में ये चैलेंज के तौर पर लेना पड़ेगा कि जो बिहार जैसा प्रदेश जिसके अंदर काफी संभावनाएं हैं खास करके दूद की पिगरी की बोट्स की यहां पर मीट कंजम्शन काफी होता है और खास कर सीमान किसान जो बिगरी को अपना डेवलप करते हैं नर्चर करते हैं वो बहुत कम आए के अंदर उसको पन पाते हैं और मीट को मार्केट करको आते हैं क्योंकि लोकल कंजम्शन भी काफी है तो हैसी परिस्तिती में क्या हम फार्मर्स प्रिडूसर्स और्गनिवेशन पर अपना ध्यान केंदरित करके छोटे-छोटे किसानों को एक साथ ला करके ताकि वो इकटे होकर करके जो भी माल मार्केट से खरीदना है वो कम मुले पर पर मार्केट में बेच पाएं ताकि उनकी आमद नहीं बढ़े और मैं आपको ये बताते हो मुझे खुशी है कि इस तरह की एक FPO है जो मेज के उपर अधारित है जो बिहार में काम करती है मेज का काफी प्रड़क्शन होता है बिहार के अंदर मक्का का मक्का की एक FPO है बिहार के अंदर हमने उसका स्टड़ी किया और एक साल में ही दो साल में ही उसके बनने के बाद जो उसके मेंबर्स थे उनका दस प्रतीशत से इंकम उसके ज़्यादा बढ़ी हुए विकाज आफ अफ देट FPO क्योंकि उन्होंने मेज में जो जाने वाले इंपुट्स हैं वो इकट्य खरी दे और क्योंकि इकट्य हो करके वो lot size बड़ा हुआ तो किसान जो वहीं बिचौ लिया था गाओं के अंदर उसको ना बेच करके मार्केट में जो दूसरे बाहर से बड़े बाहर से उनको बेचने का काम किया I think we have to work basically for animal resources sector in the case of Bihar for larger number of participation in addition to milk societies for FPO's जिससे social capital बने और एक business organization डिवलेप हो गाओं के स्तर पे उसके साथ साथ अगर आप अच्छा infrastructure दे पाएंगे तो वो markets के अंदर ज़्यादा जाएंगी और अच्छा value addition मिलेगा किसानों को इसके साथ एक challenge और है कि जो हमारा genetic pool है जो मैं समझता हूँ काफी आप में से विद्वान यहां उपस्तित हैं जो genetics पे काम करते हैं तो genetic pool के अंदर भी एक major limitation पाई गई है हमारे animal production को बढ़ाने के लिए चाहे meet हो या दूद उसके अंदर यह पाया गया कि बहुत कम अच्छी quality के animals हैं तो अभी हमें जो इस तरह के mother genetic pools mother resource centers और उसके द्वारा क्या कुछ individuals भी आकर के इस genetic pool को बढ़ाने में योगदान दे सकते हैं उनको भी हमें support करना पड़ेगा मैं दो तिन example आपको दूँगा मैं हरियाना से आता हूँ और हरियाना में कुछ किसान थे मुर्रा हमारी बफलो होती है जो बैंस है काफी worldwide famous है उसके genetic pool को Central Asian countries में भी प्रियास किया गया है और काफी individuals काफी entrepreneurs उसमें सामने आए हैं और उन्होंने उसको export को सामने लेके गए हैं तो बिहार में भी कुछ इस तरह की बक्रिया हैं breeds हैं जिसको आप इस तरह से support कर सकते हैं मैं आखिर में ज़्यादा लंबा समय नहें लेते हुए सिर्फ ये कहूंगा कि जो इस university के छात्र है वो animal resources के अंदर कारे करके भी बहुत बड़ा योगदान देश की सेवा के लिए कर सकते हैं इसलिए आपको professionally committed रहना पड़ेगा और मैं समझता हूँ अगर आप committed रहते हैं तो professionally आप अच्छी तरह से काम कर पाते हैं एक professional होने के लिए मैं तीन चीज़ों की जरूर समझता हूँ जो degree से कोई professional नहीं होता है अगर कोई professional है तो मैं समझता हूँ तीन चीज़ों जरूरी हैं एक तो वह स्वाइम अपने लिए कुछ target हमेशा fix करे कि मुझे कहां जाना है दूसरा उसकी तरफ जाने के लिए वह हमेशा प्रयासरत रहे तीसरा अगर वह प्रयासरत रहता है तो किसी external discipline या external authority के दर के कारण ना हो अपने अंदर से स्वाभाविक वह मादा पैदा करे कि वह स्वैम discipline रहे और उसकी तरफ कारे करे अगर ये तीन चीज़े हैं आपके अंदर तो आप एक professional के तौर पे काम करेंगे और जो veterinary वाले लोग है dairy technology वाले लोग है वो भरपूर मादा रखते हैं एक चीज मेरा जो पईचा दिया गया था उसमें शायद बताना भूल गए मैं भी एक dairy technologist हूँ आयम एमदाबाद में जाने से पहले और मुझे खुशी है कि मैं एक dairy technologist के तौर पे आया लेकिन जैसे जैसे आप भरते हैं तो आपको अपने profession तक ही नहीं रहना चाहिए क्योंकि आपका profession काफी और profession से जुड़ा हुआ है तो एक larger vision लेने की एक शमता होनी चाहिए और इसमें मैं आपको खुशी से बताना चाहूँगा कि नाबाड जो 1982 में पैदा हुआ Reserve Bank से निकल के आया था हमारी balance sheet उसमें 4,500 क्रोड की थी और हमने अपने आपको ग्रामीन क्षेत्र में और क्रिशी के एक शेत्र में ही अपने आपको और जो rural industries हैं ग्रामीन क्षेत्र में चाहिए किसी तरह की संभावनाए हैं ग्रामीन क्षेत्र में उनके साथ जोड़े रखा है एक development bank के तौर पे कारे किया है और इतनी संभावनाए है इस शेत्र में कि हम 4,500 क्रोड से 1982 में आज 5,000,000 क्रोड तक की balance sheet बना पाए हैं और मेरा विश्वास है कि अगर ऐसे 4,500 नाबाड और आ जाए हैं तो तब भी भारत की जो समस्षा हैं ग्रामीन क्षेत्र की fund requirements वो पूरी नहीं होंगा मैं खुद एक किसान के तौर पर कहता हूँ अभी काफी किसान अभी ऐसे हैं जो एक कहते हैं मुझे बैंकों से पैसा नहीं मिलता है या बैंकों से पैसा मिलने में कष्ट आता है देरी होती है विलंब होता है लेकिन अगर आप अपने आपको एक larger perspective में देखेंगे जो हमने किया नाबाड की तरफ से और हम काफी और research and development में काफी universities के साथ भी मिल करके कारे करते हैं साथ साथ financial markets में देखिए जिसके पैसे जिसकी जेम में दम होता है उसको सब याद करते हैं मुझे इसमें कोई कहने में आप सब भी इस चीज़ को मानेंगे तो संस्थाएं ऐसी बनाईए जो financially अच्छी तरह चलेंगे अगर financially अच्छी तरह नहीं चलेंगी संस्थाएं तो उनको सम्मान या सद्वाव उनके प्रती नहीं होता है मुझे खुशी है कि आज पूरे भारत वर्ष में चैह वो HDFC बैंक हो चैह REC हो चैह PFC हो चैह LIC का housing finance हो अगर वो capital market के अंदर पैसा raise करने जाता है उन सब को नाबाट से महंगा पैसा मिलता है हमने अपने आपको वैसी स्तापित कर पाए है रूरल एक्षेतर पे भी focus करके तो अगर हमारा दाइत्व रूरल एरियाज में है तो मैं जो यहां का स्टाफ है जो स्टूरेंट से उन से निवेदन करूंगा कि अपने आप को एक larger service provider के तोर पे देखें और उसमें अपनी जो और संभावनाएं हैं आपके profession के अलावा उनके प्रति भी अपने आपको सजग रखें अगर ऐसा करेंगे तो आप एक अच्छे व्यक्तित्व के तोर पे समाथ सिवा के लिए और जहां आप ज्वाइन करेंगे उस संस्था को भी समाथ सिवा के लिए प्रेरित कर हुआ मैं आपका धन्यवाद करता हूं थैंक्यू वरिमाच है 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 कि बहुत बहुत धन्यवाद महोदे कारिक्रम को आगे बढ़ाते हुए हम विश्विद्याले के उन लोगों का सम्मान करेंगे जिन्होंने अपने शेत्र में बहतरीन कारे किया है दिए गये दायुत्त सम्मानित करें सबसे पहले डॉक्टर संजना बिहार पसुचिकित्सा महाविद्याले में मास्टर्स ऑफ वेटनेरी साइंस की छात्रा रही है इन्होंने अखिल भारतिये परवेश प्रतियोगिता परिच्छा को उत्तिरिंड कर देश के अग्रणी संस्था भारतिये पसु आप जाई करें इनका उत्सा वर्दन करें अग्टर संजना जो यहां पर पीजी की छात्रा रह चुकी हैं और अभी हाल में ही इन्होंने पीज़डी में दाखिला लिया है आई वी आराई परेली में धन्यवाद दूसरी चात्रा है डॉक्टर आक्रिती अन्डा इन्होंने बीवी एससी में सरवाधिक अंक हासिल कर बैच्टॉपर रही और साथ ही इस वर्ष आईसी आर द्वारा आयोजित जे आरेफ की अखिल भारतिये परिक्षा में पूर्य देश में अठारवा अस्था हासिल कर हमारा मान बढ़ाया है इनके द्वारा उत्क्रिस्ट प्रदर्शन के लिए इन्हें शर्टिफिकेट ऑफ एकेडमिक एक्सलेंस से सम्मानित किया जाता है डॉक्टर शूती मिस्रा बिहार पसुचिकित्सा महाविद्याले में बैचलर्स ओफ वेटनरी साइन्स एन अनिमल हस्बेंडरी की शात्रा रही है बीवी एस्सी के 2014 से 19 बैच में ये दित्तिय स्थान पर रही है साथ ही ICR द्वारा युजित ज्यारेफ की अखिल भारतिय परिक्षा में पूरे देश में उनिस्वा स्थान हासिल कर हमारा मान बढ़ाया है इनके द्वारा उत्प्रिष्ट परदेशन के लिए इनने Certificate of Academic Excellence से सम्मानित किया जाता है धन्यवार छात्राओं के बाद अब सिक्षकों की बारी आती है उन्हें सम्मानित करने की इस विद्याले के कुछ सिक्षक जिहोंने कुछ खास किया है अपनी छमता से बढ़ कर किया है उसलिए उन्हें सम्मानित किया जाता है इसमें प्रतम है डॉक्टर कॉसलेंद्र कुमार सहायक प्राध्यापक पशुकोशन विभाग बिहार पशुचिकित्सा महाविद्याले इन्होंने कैप अधिकारी के तौर पर विद्य वर्ष 2018-19 में भारत सरकार के जेम पोर्टल से सरवाधिक क्राय करने में उत्कृष्ट योगदान किया हमारे विश्विद्याले ने जेम पोर्टल पर खरीदारी में बिहार के सभी विश्विद्याले के मुकाबले प्रथम अस्थान प्रात किया है अगले हैं डॉक्टर अजीद कुमार सहायक प्रध्यापक पशु जयविर सायन विभाग बिहार पशु चिकित्सा महाविद्याले द्वारा विज्ञान और प्रद्योगी की विभाग भारत सरकार के द्वारा प्रदत फिस्ट प्रोजेक्ट के इंचार्ज के तौर पर उत सुचिकित्सा महाविद्याले इन्होंने आपदा के दौरान पस्वों के प्रवंधक विश्यक प्रसिक्षण कारक्रम का आयोजन वसंचालन कर उत्कृष्ट योगदान दिया है और 33 बैच में प्रदेश के सभी पसुचिकित्सकों को यह चार दिवस्य प्रसिक्षण दिय जा गया है धन्यवाद अब सभी अतीथियों से आग रहे कि अपनी अस्थान को ग्रहन कर लें अब इस कारक्रम को आगे बढ़ाते हुए हमें अपने अतीथियों को कि स्वागत करने की बारी है जिन्हों ने अपना बहुमुल्य समय निकाल कर हमारे कारक्रम की सोभा बढ़ाई इसके लिए मैं अपने कुल्पती महोदै से साग्रा निवेधन करूंगी कि आज के हमारे मुक्य अतिती स्री प्रेम कुमार जी को इसम्रिती चिन भेट कर उनका सम्मान करें मानिये किसी साथ पसू एवं मतस्य संसाधन मंत्री स्री प्रेम कुमार जी का स्वागत हमारे कुल्पती महोदै के द्वारा शौल एवं इसम्रिती चिन प्रदान कर किया जा रहा है धन्यवाद महोदै कुल्पती महोदै से पुना आग्रा है प्रेसिडेंट नाबाड डॉक्तर हर्स कुमार भानवाला को इसम्रिती चिन एवं शौल प्रदान कर उन्हे सम्मानित करे धन्यवाद महोदै पुना निवेदन कुल्पती महोदै से हमारे पूर्व पशुपालन मंतरी स्री रामचंद प्रशाद सिंग जी को इसम्रिती चिन भेट कर उन्हें सम्मानित करें शौल एवं इसम्रिती चिन भेट कर उन्हे सम्मानित कर रहे हैं मानिनी ये कुल्पती महोदै स्री रामेश्वर सिंग जी धन्यवाद महोदै अब मैं अपने कुल सचिव डॉक्तर पी के कुमार जी कपूर जी से निवेधन करूंगी कि डॉक्टर एनार विश्वास डिरेक्टर आईजी आई एमस पत्ना को इसम्रिती चिन एवं शौल भेट कर उन्हे सम्मानित करें पुना निवेधन कुल सचिव जी से हमारे अतीती सीखा स्रिवास्तर जी का एमडी कॉम्पेट पत्ना का शौल भेट कर एवं इसम्रिती चिन प्रदान कर सम्मानित करें धन्यवाद महोदे अब मैं आज के मुक्य अती थी डॉक्टर प्रेम कुमार जी से साग्रा निवेधन करूंगी कि क्रिप्या अपने आसीर वर्चनों से हमें अनुग्रहित करें क्रिप्या महोदे पुली भारत माता की भारत माता की जै जवान जै जवान बिहार पशो विज्ञान विश्विदाले पत्ना का दूतिय स्थापना दिवस के मौके पर मंज परिविराजमान विश्विदाले के काफी करमत लगंशीर हमारे शम्मान जी कुलपती श्री डाम इश्वर सिंग जी इस मौके पर बिहार के लोग प्रिये नेता और बिहार करहें शरकार में माननिय मंतिक रुप अपना बेहतर गुदान देने वाले आदरणिये श्री महाचंदर प्रसाइश सिंग जी इस मौके पर नवाट के शमानिय धच्छ श्री हर्षकुमार बानवाला जी आज के श्कारिकम में इंदरा गांधी आईउग्यान संसान के निदेशक डॉक्तर एनार विश्वाश जी, कॉमफेट की M.D. और काफी महनती और कॉमफेट को आगे ले जाने का बेहतर प्रयास करने वाले M.D. श्रीवत सिंग श्रीवास्तों जी बिहार पश्च्छ विज्ञान विश्विड्याले के निदेशक प्रसाइश दॉक्टर रबिंदर कमार जी पिहार प्रस्व ज्ञान विशुद्यले के रेइस्टर डॉर के का पूर जी इस मॉके पर अराई के च्छत्री निजशक डॉक्टर अरविंद कुमार जी बामेती के हमारे निजशक डॉक्टर जितेंद कुमार जी पश्युपालन विभाग के निदेशा गब श्रीयक के ज्हा जी चीप फॉरेश्ट कंजर्बिश्टर श्री एसे चौधरी जी इस मौके पर विर्शाक्रश विज्दायले राची के प्रवखलपती डॉक्टर रेचार मिश्रा जी सेद्या कास्मिर्व श्रीदायल सबी हमारे बेज्ञानी गन उपस्ति इस राज़ करन्दा पाकिसान भाईयों और बहनों सबी हमारे से इस विज्दायले के सबी शात शात हैंग इस मौके पर प्रिंट मेडिया सोशल मेडिया एलेक्टोनिक मेडिया कि शबी हमारे सम्मानिय प्रतिधिकन मुझे आपार खोशी हो रही है कि कम शमय में कि हमारा इन्मान साइंस भी स्विद्धाले काफी तेजिस आगे बढ़ रहा है शर्पर्थम में विहार पसुभ ज्यान भी स्विद्धाले के समस्त कुलपती मारेनिय कुलपती महोदय सहीत सभी पताधिकारियों करमचारियों सिछकों छात्रों एवं सभी अतिधिकन को हम इस विद्धाले की दूतिय वरशाद पर हार्दिक बधाई देता है की आप दे बिहार पसुद्ध किस्ता माव्यद्धाले देष के सबसे पुराने महा विद्धालों में से एक जो उनेंस सवत्ताईस से पसुद्ध किस्ता एवं पस्तपालं छत्र में मानों संसाधन अध्यापन शोद प्रशार एवं चिक्स्ता में अपना उड़ान दे रहा है डेरी के छत्र में भी शंजे गांधी गब प्रावग की संसान वर्स 81 सिकारत है जो था डेरी में सिच्छन प्रसिच्छन शोद प्रशार इवं कौशल विकास में उगदान दे रहा है बिहार राज्य में पसुधन विकास पसुच किस्षा एवं इस छत्र में अनुप संधा कीके आप सक्ता के मद्दनजर एक उस्षवज्जाले के सापना के अपसक्ता मँस्थर की लिए उसापना की प्रितर्पना की गई इसके अंतरगत तीन संसान क्रमसर पसुच किसा महा महाविद्धाले पटना संजय गांधी गप क्राधोग की संसान पटना और नौ अस्थापित मातसकी महाविद्धाले किसंगन सामिल है राजरी में पसुच के सको कमी को देखते हुए गिसमें यक नये पसुच किसा महा विद्धाले के सापना करने की खोश्तना की गई है जो परक्रिया धिन है विद्धाले के स्थांपना के बाद इसके विस्तार का कारतेजी से जारी है जिसमें साइच्छने के बम प्रसासिफ ज़ार सामिल है आधार बुस्तर चनावों में नए एक आदमिक भवन एबम आध्वनिक पस्तकाले भवन कंदिर्वान किया गया है शाथ ये प्रसा के छत्र में सभी पश्यों के लिए इंडोर तकिस्ता के शुबधाएं शुरू की ग इंसेंटिफ के रिमिट और किसानों को ठारने के विवस्ता की गई है मुझे बताया गया है कि विशुदाले प्रशाशनेबं प्रबंधन को पार्दस्ता और तुझर करने में अधतन तक्रीक का उप्यों किया जा रहा है प्रसासिक सुझार जैसे साइच्छिक प्रबंधन शुचना प्रणाली अधिप्राप्तियों होतो इपोर्टल राजकी इलक्टोनिक मार्केट जेन का प्रियोग प्या जा रहा है जिसके लिए बिद्युवाग बिहार सरकार से प्रसुर्थ भी किया गया है साथ ये पनरूप से कंप्रकृत बिद्ये प्रबंधन प्रबंधन का प्रण की अर्म कराय जा रहा है और आ हरी प्रिछाएं प्रुणतक कदाशार महोल में करा कर संध्य रहे हैं सब्भी प्रणतों को इंडिद्ये कर दिया है चात्रों के प्राविक जश्टा को बरहाने के लिए आधनी तम उसे बढ़ाओं तो पढ़नों एबम प्रसकरों को विस्विद्याले में सापित किया जा रहा है बिहार की लगवग नावासी परसेंट जनसंख्या जो गौव में निवास करती है और जनसंख्या का लगवग शेत्र फिश्टी काजीव का कृश्वी एवम उससे सम्मंद छेत्यों परासिच राज के शकल घ्रलूत पादन में कृश्वी एवम सम्मंद छेत्र का लगवग अठारा परसेंट हिस्टा है जिसमें वह लगवग तेतीस परसेंट यारे राज के कृल शकल घ्रलूत बादन में 6 परसेंट पर्श्वी पालन पर्श्वी और मतस्पालन गरीव नुमूलन ग्रामिन नर्षवपस्ता के विकास और आये में लगवग पांच में हिस्तिकाय उदान देता है और समात के स्थिमान तपके के स्थम्य को एब महिलाओं को बड़े प्रेमाने पर रोज़गार उपलग पर आता है देश के लोग प्रियमाने ने प्रहान मंतरी आदर्णी नर्द भाई मोधी जेने 2022 सक किसानों को य जदी संबन छेत्रों में जदी हमारे किसान गौ पालन बकरी पालन मुर्गी पालन बर्मी कंपोस्ट मदमक्खी पालन ऐसे जो इलाइड हमारे जा करके उस छेत्र में जोड़ते हैं तो निस्सी तरपन के आमनानी बढ़ेगी मैं विगत के पिछले बरस में देख रहा था करते के कई जिलें में किसान भाईयों को दवारा खेती के सास साथ समेक्ट कर्शी परनाली अपनाए जा रहा है उसका प्रणाम हो रहा है उनकी आय कई बढ़ रही जा करके बिहार में जिस तरks Global के चपेट में आगये थे हथियान अचत्र में जब बारिश चब नहीं हुई तो हम लोगों ने सुखाल खुचित करने का काम किया था और सारे 14 लाग किसानों को दीवीटी के माध्धम से हम लोगों ने 934 करोल के यासी कृषिन पुट में देने का हम लोगों ने काम किया था यह उन्हें 2019 में देख रहा हूं उत्तर विहार में नेपाल में भारी बारिश के कारण 13 जिले बार से परभावित हुए हैं काफी राज का नुक्षान हुआ है व ईसे कई जिले हैं जया कृषि हमारा प्रभावित हुआ जाकर करके है तो निस्ती तौर पर बदलते परिवेश में हम सरकार सर्वे कराने का काम कर रही है और जहां जहां बाड़ प्रभविच छितर हमारा था खेत खाली नहीं रहे जाकर करके और जहां हमारा शुखार छितर है हम किसानों को हम निसुलक, मक्का, अरहर, तोरिया, कुल्थी, उरत और सब्जियों में भिंडी पालक जहां डिमान जैसा है हम किसानों को निसल उपलत कराने का काम किया जा रहा है और जिन पंचायतों में सुखा परा है उसका सरकार सर्वे कराने का काम कर रही जा करके तो बिहार एक संकट के दोर से गुजर रहा है लेकि सरकार इस संकट के घड़ी में इस राज के किसानों के साथ ख़ड़ी जा करके है और सरकार हर स्तेबर उनके समज्याओं के समधान करने का प्रयास कर रही जा करके ग्रामीन लोगों को सतत 8002 दिनले बने बरजुगार जुबकों को स्वरजगार के सिर्जन का उस्वर परदान करता है इसके लिए समय कित्रशी का अभी कास तब तक साथ सब्सक्राइब समचित नहीं होगा जब तक फसुस अंसादन का प्रोण उप्योग नहीं होगा देख रहे थे कि जब गाओं में जो राजिकंदर गरीबी थी जा करके और अभी जो कॉंफेड है जिनका ब्राइंट सुधा करके हैं बहुत बेहतर बिहार में काम कर रहा जा करके और लगवाग साले 12 लाक ऐसे हमारे कुल मिलाकर मैं देख रहा था गौम जाने का मौका मिला और मिलने के बाद हमें लगा कि इस राज की जो गरीबी बेरोजियारी है उसको दूर करने का बढ़ा माध्यम जा करके और में देख रहा हूँ कि दुख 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 पादक शहकारी शंग बनाकर उनको संगठित करके और सारे 12 लाग किसानों को और हमारे जो मिल्क उनियन है उसके सदस जा करके और आज गंदर में 20 अलाख लिटर प्रते दिन दूद का उत्वादन हमारा बिहार में हो रहा जा करके और इस दूत को हम बिहार से बाहर भी भेज रहे हैं जाकर करें नेपाल जा रहा है दिल्ली जा रहा है उत्तर परदेश जा रहा है कोलकटा जा रहा है जारकन परदेश में जा रहा है और सुधा का मिठाई इस देश के नौर थिश्ट में गवाती है शिक्किम है काफी दिवा कि असीम संभावनाएं जा करके गुज्रात इस मामले में काफी आगे था अब भिहार तुस जिसा में बढ़ रहा है मुझा साही नहीं पूरा विश्वास जा करके है कि जो प्रियास है और आगे हम पंदरा स्थानों पर नए प्लांट लगाकर नए प्रसुसिंग और नए मार स्थानों प्रसुसिंगा होगे जागए राज स्रकार द्वारा पर्शों पालंच छत्र के विकास के लिए डेरी उधर्ट उत्ता विकास पस्थों के चिसा पिका करन बधिया करण कर्तिम गरवाधान तथा चारा अभूद करानिक करने के जुनाए संचालिज भीहार में प् अब सहकार्ता के छत्र में कौंफेड की चर्चा कर रहे थे जो बिहार को पूरी प्रसिधी मिली है श्वेज करांती को सफल बनाने में कौंफेड ने महत्पूर निभा निभाई है चुझा बरांड अपने उत्वादों के लिए पात्पूर देश में जाना जाता है कौंफेड द्वारा राज के सभी अर्थी जिलों में कारत 22,700 दुख साकारी समितियां हैं जिनमें कुल बाइस लाक दुख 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 पादक सामिल है इनमें सेट हई लाक महिला सदस्य हैं पूर में कौंफेड द्वारा चार लाक लिटर दुख प्रतिदिन का संग्र ह होता था दिसंबर 2018 में बढ़क राउस्तन 20,46,000 लिटर प्रतिद्द हो गया है राज में दुखारू पश्यों को बादन चम्ता को बढ़ाने के लिए पश्यों के नस उजहार को प्रतिद्दा दी जा रही है इसे तो पश्यों प्रजदन निती 2011 का रूप कार करने कार करने सब्स्यों के राजी के अंदर दो करोर पश्यों है ना करद कर दो कर दो कर पश्यों है उसके अलाबा जो बकरी है भेर है वही कम से कम डेढ़ को रहा था इसी परिसर में इतना बहेतर ईलाज किया जा रहा है आप जाकर देख चन्य करके और काफी मुझे ने जो सुधार हुआ है और काफी बहूतर करीके से अबारा इस कैमपस में जो काम हो रहा है पश्यों के शिक्षा का काम हो और अनाऊस्वरों पर काफी शहोग दिया जा रहा है का उप की कड़ोरों पसुयों का निश्थ सुधार होगा जिससे तूद उत्पादन निती में भृधी होगी भक्री पालन मुर्गी पालन की त्यादी कारक्रमों को दो अस्तरों पर करमश्य वेवासाई के स्थर के कारक्रमें बड़े पैमाने पर उत्पादन एवं प्रजन की को जीविका के माध्यम संचालित कर समाज एक रमजोर बड़ को स्वर अज़कार उकलब कराये जा रहा है राज में मांस के उत्पादन में अच्छी भृधी हुई है जबके अंडा उत्पादन में और अधुक जोर्दनी जाब सकता है बिहार विवित प्रकार के प्रक्रति जल्स रोति के बहुत बहुत तायत है और बतस्पालन ग्राविन शित्रों में कई परिबारों का पारंपरिक पिशा जा करके अत्तार राज्य सरकार मच्छी पादर बढ़ाने के लिए अनेजी के जुनाये चला चलाई जा रही है पूरे राज्य में लगवग पचास कारी शंग काम कर रहा है करके जिसके फ़लतरूप बिहार मच्छी का उपादन वर्स दो हजार पांच छो में दो पॉइंट अठासी लाक्तन से बलकर बरतवान में एक पॉइंट सेवन नई लाक्तन प्रतिवर्स हो गया करके हम मच्छी के मामले में एक समय था जो आंधरा स मच्छी हम आयाद करते थे बाहर से आता था बंगाल से आता था समय बदला और हमारे सरकार की बेहतर प्रयास का प्रड़्राम जा करके है कि अब हम एक्सपोर्ट करने लगे जा करके हम बिहार समस्छी को बाहर भी भीज रहें कल हम लोगों ने उसका विवसाई और कॉल सें करके है तो कि अच्छी सुरुवात की गई है कि बैगानी को संधाने बं आधोनिक प्रबंधन के दवारा मतस पालन को बढ़ाया सकता है जिससे मचली पालन में बिहार आप रिवर बन सके सरकार उपर विजली नीचे मचली के उजनाब पर भी कार्ज कर रही है इसमें कि शान अपनी आए के लिए केबल कृष्ट पादन पर नहीं रह सकते कृष्टी के साथ साथ प्रश्चुपालन मुर्गी पालन मतस्पालन आए के महत्मुन स्रोत हैं और जैसा कि हमारे जो अपने नवाड के हमारे आए हुए हमारे मुंबई हिश्यल कर गया है बहुत ही ब पहतरम बिहार में कर सकते हैं सवरोप्शन डालने का हुए हुए आप जादेशी विश्ण प्रसित्यों खासकर सुखार के दावरान परसुपालन से गरीबी एवं भूमीन लोग अपने आजीव का चला सकते हैं और आए में ब्रधी कर सकते हैं जैवी खेती के लिए पराप परशेवं भायो फशिशाइड बनाने की में किया जा सकता है अभी हमारी सरकार ने हम तीसरा कृसी रोडमप ब्लाएं हैं पहला कृसी रोडमप दो हजारा आठ में आये था दुसरा दो हजार 12 में लाए और सरकार की प्राथमिक्त्या थी कि गाउं गरीब किसान जो हमारे ह उसे राज करते वफसा के रिड़ हैं उन्हों कैसे बढ़ावा दिया से और तीसरा किसी रोड में पर हम लोगों ने जैवी खेती को बढ़ावा देने के लिए और उजनाई चलाई जा रही है पटना से लेकर भागल पुर्त गंगा के दोनों किनारे हम लोगों ने जैवी प्रासी देने का काम किया था इस वार हम लोगों नौव जीलों को सामिल किया है ताकि जैवी खेती जो करने वाले किसान होंगे उनको सरकार सपोर्ट करेगी ताकि उनके मन में जो भ्रम है कुछ पातन कम होगा तो सरकार उनको तीन साल तक मदद करने का हम लोगों प्लैन कि के पुद्धनि और चालु ही थी वर्षन हमारी यूज़ना शुक्रति के प्रक्लिया में है और आसा करते है कब्लिर्टी होने के बाद बिहार में जो जो ज़े भी 111 काक्ष्त आज जो हम प्रिपकिया जा रहा है उस एक ृ जहां मानों और स्वास्त के सिहत परसर पड़ रहा है वहीं मतलब बाइउ मंदल में उसका अभए हुए और साथ-साथ खेतों के नीचे जो पाणी के माध्यम से भरती के नीचे जा रहा है खाद रसाइनी खाद उससे मतलब हमारा पानी भेशलेटर होने को रहाजा करके तो रसानी खादों कैसे। इतना सी दबाएं काफी नुकसां देढ दे जा करके हैं। उससे छुटकारा कैसे मिले। और देज का पहला राख सिक्त म जो है पुणता जैविक राज बन चुका आया करके। बगलका देज शमय में हम बिहार को जैवी खेर्टी के मामले में आप सबों के मदस से आप दिर्फर बनाने का काम करेंगा जाकर बिहार राज पशुपालन धेरी विकास कुट पालन मशली पालन में आप दिर्फर बन सके इसके लिए इस छेत्र में लच्षित विकास के मार्दन तैकिये प्रभूक्त भूमिका नबाश सकता है विस्विधाले बनने से नकेबल पसुछ गिस्ता पश्व पालन डेरी कुछ पालन त्हां मतर्स पालन को नद करने मतर्द मिलेगी बलकि नए महत्पून खेत्रों में बाए टक्रो लाजी बाए इनफोर में टेक्स आदिका उप्योग विखास में हो सकेगा नयन संधान जिसे में जलवाई परप्रतन के कारण पसु रोगों में हो रही ब्रधी उभरते रोको रोकोने को उपाए और संक्रामत रोगों से बचाओ के लिए अधनी उट्टिकों का भीकास करने का हो सकता है बिहार पसु विध्यान में पसुत के काफी विष्णार किया गया है परन्तों हमारे पेच्छा है कि बिहार में अत्या धुनिक पसु अस्पताल की स्थापना हो जा पसु आउट्डर उपजार के साथ साथ उन्हें भरती कर इंडोर जाचेवं उपचार के सारी सुधायों पलब्द हो बैसे मैं देख रहा था का काफी बेहतर लोग काम कर रहे हैं कम समय में राजिक में जो काफ बड़ी संख्या में हमारे मवेशी हैं गौम आता है भैसे हमारी जय करके हैं जहां जाकर करके और खरापर परयुक्श गया रहा है बगरी बगरी का इलाज हो रहा है तो बहुत काफी और हमारा उस्थ कशल बहुतर रहा कि हमारे जो अधिकारी हैं हमारे जो फुलपती हैं उनके कोशल नत्रत्व में और सरकार के शहोग से काफी बहुतर काम कर रहे जा करके बैग्यानी को एवं कृतिम को अभादान का रहे तो कुछल करमियों के प्रस्थ के सम्झीत विवस्था करे ताकि पसुज़ सपालन की उच्छ तक्रिकों का को अपना सके आज कर बाजार में उपलब्ध मिलापके दूद घी पनी रादी की सरल जाज के तरीके विख्षित प्रचाज करने की वख सकता है ताकि जनसाधारन को शुद्ध और मिलापकी दूद उद्वादों के प्रभाव से बैचाए ज़ इसकी चर्चा हमारे आज के नवाट के हमारे अध्यजवाद यहां आये हुए जाकरके है श्री हर्ष कुमार जी उन्होंने एक प्यू के चर्चा की जाकरके हम बताना चाहेंगे कि राज के 8405 पंचाय जाकरके उन सभी पंचायतों में हमने एफाई जी फॉरबर इंट्रे वहां की मेटी और वहां की किसानों की जरुवत उनके राय के हिसाब से हम लोगों ने और वहां पर कृष्चक हिस्तम करने का काम किया जाकरके हैं दूसरा हम लोगों ने महिलाओं के लिए फोट सेक्रोटे ग्रूप खास रुच्छा समूब बनाये जाकरके हैं और चालू तक बिहार में निव पंचाने प्रसंट किसान छोटे लगू सीमान किसान हमारे जाकर के और खेतों खेत हमारे ठुकड़ों में बैटे हुए जाकर के हैं जब तक सामुई खेती नहीं करेंगे तर्ट उन्हें फायदा नहीं होगा जाकर और लोग ज़िस सामुई तोरे पर हम प्लान किसानों को सामुई खेती को ले जाए एक यब बनाग्र प्रडिशन जो है त extrem ही राज के प्मकंपनी मारे में सभी प्रकंडों में हम्रों किसानों के सामने आर्थ् omainted आजा करके हैं हमने तैय किया है कि हम उनको एक्प्यों बनाने के लिए भारस सरकार में कमपनी का जो सुल्ख होता है करके और जो सीए को देना होगा रासी हमने विचार किया है कि सभी प्रखंडों में बना कर और निचे पंचायतों में हम एफाईजी बना करके जोर करके और करेंगे तो निशी तोर पर जो हमारा प्रचेजिंग होगा काफी मतलब सस्ता होगा अगर काफी बचत होगी जा करके मान लेकिते हैं कम से कम पर 10-20% का अंतर खाज जाएगा जाकर के विक्तिक भीच खरीदने जा रहा के लिए खाद खरीदने जा रहा है दबा लेने जा रहा है तो समय की वर्वादी भी हो रही है और पैसे बेधिक लग रहे हैं जाकर के हमने तैय किया है सब एक फ्पो को हम खाद का लाइसेंज दें करें ताकि एफ्पियों को किशानों को कि जाना नहीं पड़े जा करके और भविस्पर में सोचा है सरकार की खरीकियों जुनाएं हैं रभी कि उजनाएं हैं उन्हें जुनाओं को जोड़ने का काम करें हम व्यक्ति को नहीं जेकर कि यह शमूख हो देंगे तो मैं समझता कि शर्चाम कर रहे हैं महिलाओं की आधिया अबादी जा करके तो खास पुरुछासमों के माध्यम से और हमारे एफाईजी है उसे महिलाओं को अपने 33 असान दिया जा करके यहाने मिल करके हम गौओं के दिशा को बदन लेका काम करेंगे और उसके अलावे हम लोग उने तैय कि जो हमारी मीटी जा करके मीटी हमारी स्वस्क ऐसे रहे कि शान भाईयों को पता नहीं हो पाता है कि खेतों में खात का जो प्रयोग करते हैं देखकर बगल में कोई यूरिया एक बोड़ा डाल दिया तम दो बोड़ा डाल रहे हैं कि मेरा उत्पादन बह जाएगा जाकर इसलिए हम लोगों ने अनिवार्त परीके से आने बाले समय में श्वाइल थिर्कात कमाद्यम से जोनने जा रहे हैं तक खेतों में तहीं खाद का प्रयोग करें तुनका लागत भी कमेगा और धर्ती माता भी सोस रहे हैं जाकर कि और इस तरह मुझे बताते हो प्रशंता हो रही है कि अपने यहां पहले नहीं था तिक हमारे माननी प्रशंता मंतरी जी जिनकी प्राथमिक्ता गाउंगरी पिशान है कि शानों के लगातार चिंता करते हैं उन्हें एक बड़ा फैसला लिया है और अर्लक मंतरा ले काम पढ़ना शुरू हो गया है सोर्जटल विहारी बात में प्रशंता हु है कि मुझे बताते हो खुशी हो रही है कि हमारी सरकार ने ते किया है कि इस पालकों कह लिए और अटस पालक में इस सरकारे के अंके फैसीज लोन को प्रावदान किया है गवं गौने रहने वाले गरीब लोग है उब ख्रावाध उप्षु पालन को बढ़ावा देने में उनके हम भुमिका होगे जाकर के और उसमें न 누가 पर संद पर धार इंटर्स के करके हैं तीन लाक कोालोन है यांद के कृसान लोन है तो इन को मने मात त्रशंड लेगा है महीने मध्धाइश और बाजार में विशान लेने जाता को प्राइब भैक्तिय से लोन मतलब तो यह लाक में बताइब कि बहुत सुन्दर उजनाजा करके है और अभी हम लोग बीमा 29,000 कि सा पशुओं का सबसे बड़ा एक समस्या था कि रीन वाले उजनाओं में सरकारी उजनाओं में बीमा की विवस्ता थी लेकि प्रावेट छेत्र में बीमा की विवस्ता नहीं होने के कारण गरीब आदमी के सामने कभी इसी घटना घट जाती थी तो काफी नुक्सान होता था हमारी सरकार ने चालू भी तिये वरस में हम लोगों ने 29,000 पश्यों का भीमा भिकराने जा रहे हैं और उसके लिए हम लोग उन्हें जो कंपनी को टेंडर दिया गया है उसको हम लोग बकाय दे उनको वर हट्टा में पश्वों के मिर्टों जब हो जाती है किसान विचारा बेहात हो जाता जाकर उनके सामने भारी संकट खड़ा होता है तो भीमा कर्भी में प्रवधान किया है हमारी सरकार ने सब्सक्राइब कर दिया है जो समझे बजट प्रवधान किया गया है यानि कि मतल ही गुना सरकार ने पर शुपालकों के लिए मतस्पालकों के लिए हमारी सरकार ने विफसा की जाकर पहली वारा राधी के बाद किशानों के लिए प्रधानमंत किसान सम्मान धीजुना के शुरुबबात की गई जाकर पर अब तक लगवग 30 लाख लोगों ने ऑं-लाइन अभी दन दिया था लगब चालिस लाग हम लोगों ने आप इदन पर लोड करने का काम किया रहा करके। दूसरा जब किसान बुढ़ापे को जब जाता है उस समय किसानों को सिंकट खड़ा होता है। जीवन भर जबानी से लेके बुढ़ापे तक धरती माता की सेवा करता है अंदाता के रूप में और देश को अपने महिनस से देश को बहतर सेवा देने का काम करता है। बुढ़ापा जबाता है तो बाल बच्चे भी भूल जाते हैं अगर उस समय किसान के सामने भोजन की समस्या होती है। कपड़े की समस्या होती है। दवाई की दिकत होती है। बिटा भी नेजर मूड लेता है। उस प्रसिती में हमारी सरकार ने एक स्कीम को सुरुआत किया है। उसका नाम है किसान मांधन यूजना जो साथ साल के बाद तीन हजार उप्रक किसानों को पेंसन गुरुप में दिया जाएगा। और मुझे बताते हैं खुशी हो रही है। कि अभी सरकार ने स्कीम को लाउंच किया है। उस लाउंच में सबसे जो आवेदन पढ़ा है। उसमें नमबर बन पर हमारा बिहार दा करके। पूरे देश में योज्ञा के सुरुआत किसानों के लिए कि गई है। कल हम लोग जब तो यानी कि सबसे एक अलाग सबसे अधिक और आगे भी लोग आवेदन देंगे जा करके। लेकि मुझे खुशी हो रही है कि बिहार में कितना जारुकता किसानों में आई है कि बिहार देश के सभी राज्यों को पिछे छोड़ते हुए किसान मान धनोजना में नमबर बन साथ बाके खड़ा हो गया। राश्टी गोकुल मिशन के लिए हम लोगों ने साड़े साथ सकोड के राश्य हम लोगों दिया है सरकार के राश्टी काम धेनिवायों के घठन का फैसला लिया गया है यह सोतंत्र निकाय होगा जो गौश अंसात्नों के तत्व अनुभंसिक उन्ययन को बढ़ाने तथा ग किसानों क्याय आयब अभाना गोवन सब्सक्राइब में देरी शाकरता का विकास और एफ्पव कमचार चाकर चुके हैं देरी उधोगों के सापना का भी कार्ज करेंगी जाकर तो इस तरह से सरकार का जो बहतर प्रयास है और एक और माने ने प्रहान मंतर जी के दोवारा ल 2017 में हम लोगों ने इसके सुर्वयात की थी देश के बरतमान राश्पती महामहिम रामनात कोविंजी ने बिहार के बापुष अभगार पत्ना मिसा लांचिंग करने का काम किया था इसकी रासी है पांच हजार सब्सक्रपचासी पाइंट डाइनों करोर इतने रासी का हमार आवरो शचना के लिए 50% करोड मार्की ने पैसकी करोर शवके लिए 4020áticoुर्वं राश्पती करोर समगभ कर शरीकार और बिहार की श करकार दोनों की प्रात्त्य करकर कि किस देश के और आज कि किसानों हो के हमारी आय बढ़े और निसतितर तो पर जाकर कि जो माने में प्रह सब्सक्राइब करें जलवाई प्रवर्तन के कारण जीवन का समच्चनों कि उत्वन हुए है हमारा खेती किसानी भी इससे काफी प्रवाबिच हुआ है आप जानते हैं हमारे राज की अर्थ वह साक्रिशी पर अधारिच आइसी प्रसितिय में जब फसल उत्वादन कठीन होत के लिए मजूद विकल्क रूप में हमें अस्थापित करना होगा सरकार इसके लिए निके उजनाई चला रही है पर उतुमेरा मानना होगा इस कार्द में आपको सबसे महात भूमिकान दिवानी जब सकता है आप से आगरा होगा कि बर्तवान प्रस्तितियों करने साथ लिए में अस्थर के विकल्क रूप में तयार करने में अपने उदान दें ताकि राज ति प्रगती से विगास के पट पर अगरास्थर हो सके अंतमे मैं पुने मैं विस्विदाले किस पावन उफ्सर पर आप सभी को सुबकाना देता हूं आशा करता हूं याने वाले वर् प्रगति के पत्पर अगरस्तर होने में राज सरकार से जो भी पच्छाएं होगी उन्हें पूरा करने का हर समों प्रयास किया जाएगा जै हिंद जै भारत जै बिहाद जै जवान जै किसान जै भिज्ञान जै नुसंधान कि अब बहुत बहुत धन्यवाद मानने मंत्री महोदे आपके मार्क दर्शन से हमें आगे बढ़ने का पुरुच्छाहन मिलेगा अब हम कारिक्रम के अंतिम पड़ाओं में हैं समय आ गया है आप लोगों से विदाय लेने का पर इस आयोजन को सफल बनाने में विश्विद्धाले के हर एक वेक्ति ने अपना अमूल योगदान दिया है अब मैं विश्विद्धाले के कुल सचीव डॉक्टर प्रदीब कुमार कपूर जी को धन्यवाद गयापन के लिए साधर आमंत्रित करना चाहूंगा धन्यवाद मिस्टर सत्यर सरप्रथम मैं आप सभी को हमारे माननीय मंत्री जी को इस विश्विद्धाले के जनम दिन की त्विद्धिय स्थापना दिवस मनाने की बहुत बहुत भदाई देता हूं और शुब काम लाएं देता हूं मुझे खुशी है कि ये एक लेजन ड्यूटी मुझे दी गई है वाट अफ ठैंक्स देने के मैं कुछ पंक्तियों से दन्यवाद देना चाहूंगा कि वह प्रदीफ जो दिख रहा है जिल मिल दूर नहीं है ठक कर बैठ गए क्या भाई मंजिल दूर नहीं है है कौन विगन ऐसा जग में तिकसके आदमी के मग में खम ठोक ढेलता है जमनर परवत के जाते पांप उखड मानव जब जोड लगाता है पत्थर पानी बन जाता है तो ये हमारे दो साल का कि हम क्या सोचें क्या ना सोचें अगर हम हमारी विल पावर स्ट्रॉंग है और हमारा फर्म डिटरिमनेशन है तो हम हर उस मंजिल को पा सकते हैं जो हमको बड़ी दूर नज़र आते हैं मैं इस समारो के उपलक्ष में हमारे बहुत ही प्रिय और माननी है मंतरी डॉक्टर प्रेम कुमार जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्हों ने अपना बहुमल्य समय हमें इस इस्थापना दिवस को मनाने के लिए दिया और अपनी उफस्तिती से हमें गरीमा प्रदान की है यह आपकी दूर दर्शिता का परिनामी है कि आज हम इस विश्वजाले का दूसरा इस्थापना दिवस मना रहे हैं आपके निरंतर सहयोग और मार्क रशन से हम आगे बढ़ रहे हैं और आने वाले दिनों में और अधिक उर्जा के साथ इस विश्वजाले के प्रगती के राह पर लेकर चलेंगे आपने जो अपने संबोधन में जो भी गाइड लाइंस और जो भी रोड मैप आपके जो दिमाग में है हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि जाए वो और्गनिक फार्मिंग हो तो और्गनिक फार्मिंग का भी हमारे इस विश्वजाले में और इस पशुपालंग शेतर मे बहुत बड़ी संभावना है जिसको हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि हम भी उस पर चल करके आपको दिखाएंगे हम तही दिल से आभार प्रकट करना चाहेंगे हमारे आज के जिन्हों ने अभी अपना जो स्टापना दिवस के उपर संभाशन दिया मानिये अज्यक्ष नाबाड डक्टर भानवाला साब जी का कि आपने बहुत ही अपने कुशल अरुभाव का परिचे देते हुए आपने एक्सपिरियंस को हमारे साथ शेयर किया और पशुपालन शेतर की जो महतवता है उसको आपने सभी को बताया और जैसा कि हमारे मंत्री जी ने आपको बताया कि हमारे माननी परधान मंत्री जी ने इस पशुपालन शेतर की इंपोर्टेंस को देखते वे अलग से मंत्राले बना दिया है और अलग से अब हम इंडियन कॉंसिल आफ वेटनरी रिसर्च की भी संभावनाय तलास कर रहे हैं तो जो कि इस पशुपालन सेक्टर को आगे बढ़ाने में और आगे ले जाने में बहुत ही मददगार होगा इस उपलक्ष में मैं एक हमारी छोटी सी जो रिक्वेस्ट है मंत्री जी से कहना चाहूँगा कि हमारे इस विश्वजाले के जो प्राध्यापक हैं वेटर्नरी कॉलेज के पर्टिकुलरली जो कि ओल इंडिया में नॉन प्रेक्टिसिंग अलाउंस मिलता है उसके लिए कई बार आपसे रिक्वेस्ट कर चुके हैं तो आप इस दोर इस बारे में अपना गौर फरमाएं मैं सहरदे से धन्यवाद देना चाहूंगा हमारे पोरु मंत्री जी जो यहां बैठे हैं कि इन्हों ने अपना समय निकाला और हमारी यहां पे अपनु पस्तिती देकर हमारे को धन्यवाद के लिए मोका दिया आपका बहुत बहुत धन्यमत मैं हमारे यहाँ पे जो विशिष्ट अती थी है डॉक्टर विश्वास जी डिरेक्टर आईजी आईमस जिन्होंने बहुत ही अपने संबोधन में हमारे मेडिकल और वेटरिनरी की एसोशेशन के बारे में काफी कुछ बताया और क्योंकि एक कड़ी है जुनोटिक डिजीज और जिस पे हम मिलकर के इन के साथ बहुत अच्छा काम कर सकते हैं और हम विश्वास दिलाते हैं कि यह विश्वी डाले आपके साथ हाथ में हाथ मिला करके इस आगे बढ़ेगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं तही दिल से आभाद पकट करना चाहूँगा हमारी कामफिट की मैनेजिंग डिरेक्टर मैडम शिका शिर्वास तवी का कि जिनोंने हमें करतग्य किया अपनी उपस्थिती हमें दी और इस कारेक्रम की शोबा प्रदान की आपका बहुत बहुत धन्यवाद हम तहे दिल से आभारी हैं विशुद्याले के तमाम पदादिकारियों शिक्षिकों एवं शिक्षेतर करमचारियों के जिनके अथक प्रियास और लगन से आज सब कुछ संभव हो पाया है हम दन्यवाद करते हैं हमारे चात्रों का जिनके सफलता से हमारे विशुद्याले का चंड़ा बुलंद है और हम आभार प्रगट करते हैं भिहार के electronics, print media का जिन्होंने हमेशा हमारी हर उपलब्दी को बहुत ही बढ़ा करके और अच्छा उनको आगे दिया है और हम particularly I am very thankful to our P.R.O. Mr. Satya Kumar that he has done a good work so जन्सपर का अधिकारी का बहुत बहुत धन्यवाद अंत्मे मैं धन्यवाद करना चाहूंगा हमारी जो इस आयोजन के लिए समीतियां बनाई गई थी उनके सभी अध्यक्षों एमन सभी सदस्थों का जिनकी मैंनत से ये कारेकरम संभव हो पाया है और आज हमारे जो आशिरवाद देने के लिए हमारे senior persons alumni of this college और हमारे पशुपालन विबाद के अधिकारी गन करमचारी गन जो भी यहां उपस्तित हुए और हमारे इस कारेकरम की शोबा बढ़ाई मैं उन सब का बहुत बहुत तया दिल से आबार परकट करता हूँ मैं आशा करता हूँ कि जिस तरह से आप सभी इस विशुदाले के विकास के लिए सदेव तत पर रहते हैं आगे भी रहेंगे और इसे बहतर बनाने में अपना कोई कसर नहीं छोड़ेंगे इसके लिए निश्चित रूप से हमारे विशुदाले के करमचारियों से समर्पन और प्रतिबदता की आफशक्ता होगी और अंत में हमारे अभी बावक हमारे माननी कुलपती जिनकी वज़े से आज सब को संबब हो पाया और जिनकी लीडर्शिक में हम आगे बढ़ रहे हैं और इस विशुदाले का नाम दिन दुगना रात चोगना हम कर रहे हैं हमारे कुलपती जी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा अंत में एक फिर पंकियों से मैं स्वाप करना चाहूंगा कि डुबकियां सिंदू में गोता खोड लगाता है जा जाकर खादी हाथ लोट कर आता है मिलते नहीं सहज मोही मोती गहर बानी में बढ़ता दुगना उच्सा इसी हैरानी में मुठी उसकी खाली हर बार नहीं होती कोशिश करने वालों की गविहार नहीं होती अंत में मैं हर का धन्यवाद करता हूँ जै बिहार जै भारत वंदे मातरम बहुत भुत धन्यवाद कुलसची महोदे अब मैं सबा में उपस्तित गन्मा नतितियों और तमाम लोगों से अनुरोद करूँगा कि वे रास्चगान के सम्मान के लिए खड़े होने की किपा करेंगे कि वे रास्चगान के लिए कि अब मैं अब मैं सभी मंच पर उपस्तित गन्मान वेक्तियों से अब मैं अब मैं आप सभी का आप सभी ने बहु मुल्य समय अपना दे कर हमारी कारिक्रम की सोहा बढ़ाई कि अब मैं सभी मंच पर उपस्तित गन्मान वेक्तियों से साधर डिवेदन करूंगी कि आप सभी के लिए कि हमारे विट्यालक के गेस्ट हाऊस में हाई टी की वेवस्ता की गई है क्रीपिया वहाँ उपस्तित होकर और हाई की आनन लेकर हमारे विस्विद्याली का मान बढ़ाए है ऑर इस यह करिक्रम में